Welcome student, it's me Deepak kumar और आज का जो वीडियो है वो क्लास टेन CHEMISTRY का CHEMICAL REACTIONS AND EQUATION पे है ना, इसमें हम लोग टॉप टेन MCQ क्वेश्चंस बात करने वाले हैं और ये सीरीज नंबर थ्री है। इसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से थर्टी तक देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन के साथ। यहाँ पे क्वेश्चंस क्या बोल रहा है कि नेम द प्रोडक्ट है ना, name the product formed, name the product formed when iron filings, iron filings are heated with dilute hydrochloric acid. यहाँ पे आयरन फिलिंग्स का यानी आयरन पाउडर का रिएक्शन हो रहा है हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ। तो इस तरह से आप देख सकते हैं एफ ई प्लस यहाँ पे एच सी एल का रिएक्शन होगा डाइल्यूट है ना, डाइल्यूट एच सी एल का। तो फेरिक क्लोराइड बनेगा, F E C L three बनेगा और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन होगा। एच टू गैस यहाँ पे फॉर्म करेगा। और ये अगर रिएक्शंस को हम लोग बैलेंस करते हैं तो रिएक्शंस कैसे बैलेंस कर सकते हैं हम लोग, यहाँ पे देख रहे हैं हाइड्रोजन जो बनेगा तो एच टू के फॉर्म में बनेगा यहाँ पे, और क्लोरीन आपका थ्री है तो यहाँ पे डायरेक्टली आप इस तरह से सिक्स एच सी एल्स कर सकते हैं। सिक्स एच सी एल जब करेंगे तो थ्री मोल्स ऑफ हाइड्रोजन हो जाएगा, थ्री मोल्स ऑफ हाइड्रोजन हो जाएगा और two moles F E C three है ना, इस तरह से ये रिएक्शंस बैलेंस हो जाएगा। इसका करेक्ट ऑप्शंस जो हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, तो फर्स्ट ऑप्शंस में क्या बोल रहा है, तो एफ ई यहाँ पे तो थ्री बन रहा है, फेरिक क्लोराइड करने का मतलब आयरन का वैलेंसी या आयरन का जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो थ्री होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन में आयरन थ्री क्लोराइड बोल रहा है लेकिन वाटर बोल रहा है, तो ये गलत हो जाएगा। Iron two chloride and water बोल रहा है, ये भी गलत हो जाएगा। आयरन टू क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस, तो टू क्लोराइड तो बन ही रहा है, आयरन थ्री क्लोराइड बन रहा है तो ये भी गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो हो जाएगा that is the correct answer, F E three chloride है ना, मतलब यहाँ पे थ्री जो बोल रहा है ऑक्सीडेशन स्टेट को दिखा रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में चलते हैं। P B plus C U C L two, ये क्या बना रहा है, P B C L two plus C U बन रहा है। तो बोल रहा है क्वेश्चन में the above reactions is an example of, तो पी बी हम लोग जानते हैं ये क्या होता है, P B is more reactive than copper. तो लेड चूंकि ज़्यादा रिएक्टिव होता है तो ये डिस्प्लेस करेगा किसको, कॉपर को, और लेड क्लोराइड बन रहा है और कॉपर बन रहा है। तो ये किस तरह का रिएक्शन है, इसका एग्जाम्पल कॉम्बिनेशन है, डबल डिस्प्लेसमेंट, डिकम्पोजिशन या तो ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जाम्पल है। This is the displacement reaction. इसमें क्या बोलते हैं हम लोग, मोर रिएक्टिव एलिमेंट जो यहाँ लेड है वो कॉपर को डिस्प्लेस कर रहा है, ये मोर रिएक्टिव है और मोर रिएक्टिव डिस्प्लेस कर रहा है लेस रिएक्टिव को, तो हम लोग बोल रहे हैं इस तरह के रिएक्शंस को क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस, ठीक ना। सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, डबल डिस्प्लेसमेंट भी होता है जिसमें एक्सचेंजेज ऑफ आयंस होता है। तो इस तरह से क्वेश्चन हुआ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में बोल रहा है कि which of the following gases can be used for storage, है ना, कौन सा गैस को हम लोग यूज कर सकते हैं स्टोरेज के। ऑप्शन नंबर ए में कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का, तो कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन का तो यूज हम लोग कर नहीं सकते हैं यहाँ पे। कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन, ऑक्सीजन चूंकि बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, तो यहाँ पे भी ऑक्सीजन आ गया, तो ये भी ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड और हीलियम, हीलियम हालांकि यूज किया जा सकता है लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड यूज नहीं किया जा सकता है, तो यहाँ पे ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। Option number D that is the correct answer ना, हीलियम एंड नाइट्रोजन, चूंकि ये इनर्ट गैस है, इनर्ट गैस का हम लोग यूज कर सकते हैं कोई भी गैसेस को स्टोरेज में, क्योंकि ये जनरली रिएक्ट नहीं करते, लेस रिएक्टिव होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में बोल रहा है कि a dilute ferrous sulphate solution ना, dilute ferrous sulphate solution was gradually added to the beaker containing Acidified potassium permanganate solution, the light purple colour of the solution fades and finally disappears. तो which of the following is the correct explanation for the observation. तो यहाँ पे आपको कौन सा करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, आपको ये सबसे पहले हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे रिएक्शंस देख सकते हैं। तो यहाँ पे फेरस सल्फेट सॉल्यूशन को रिएक्शंस करवाया गया, पोटेशियम परमैंगनेट है ना, वो भी एसिडिफाइड, तो लाइट पर्पल कलर यहाँ पे आपका फेड्स हो जा रहा है और ये फाइनली डिसअपियर भी हो जा रहा है। तो ये रिएक्शंस हम लोग बोलते हैं क्या है, फेरस सल्फेट जो होता है एक्चुअली ये हाइड्रेटेड फॉर्म में यहाँ पे होता है। तो आप इसका हम लोग जो लिख सकते हैं इस तरह से फेरस सल्फेट रिएक्शंस, यहाँ पे रिएक्शंस हो रहा है पोटेशियम परमैंगनेट के साथ। तो ये रिएक्शंस यहाँ पे क्या करता है, तो फेरस सल्फेट को ये ऑक्सीडाइज करके क्या बोल देते हैं हम लोग, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ये फेरस सल्फेट को फेरिक फॉर्म में तोड़ देता है, एफ थ्री प्लस आयंस में तोड़ देता है। तो आपको याद रखना है के एम एन ओ फोर कैसा एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो ऑप्शन नंबर ए में यहाँ पे दिया है कि ये एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है और ऑक्सीडाइज कर रहा है, तो ये ऑप्शन सही हो सकता है, सही होगा ही, यही ऑप्शन करेक्ट होगा। ऑप्शन बी सी डी जो होगा ये क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर जो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बाकी जितने भी ऑप्शन हैं सारे क्या है, ऑप्शंस रॉन्ग है। यहाँ पे पोटासियम परमैंगनेट एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हम लोग को फर्स्ट ऑप्शन में मिल गया, तो option number A is the correct. बाकी जितने भी हैं F E S O four वाला जाकि सारे वो सब रॉन्ग हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में बोलते हैं in which of the following chemical equation the abbreviations represent the correct state of the reactant and product involve at reaction temperature. तो यहाँ पे हम लोग को एब्रीविएशन से पहचाना कि कौन सा करेक्ट एब्रीविएशन दिया गया। हाइड्रोजन लिक्विड फॉर्म में नहीं होता है तो ये गलत हो जाएगा ऑप्शन। हाइड्रोजन गैस है, ऑक्सीजन लिक्विड, ये भी गलत हो जाएगा। हाइड्रोजन गैस, ऑक्सीजन गैस और वाटर जो बन रहा है liquid, that is the correct है ना, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। Hydrogen gas, oxygen gas, water gas के फॉर्म में नहीं बनता, वहाँ पे लिक्विड के फॉर्म में बनता है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें करेक्ट एब्रीविएशन दिया गया है जो भी फिजिकल स्टेट से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में when green coloured ferrous sulphate crystals are heated the colour of the crystal changes, है ना। अगर हम लोग यहाँ पे ग्रीन कलर्ड बोल रहे थे फेरस सल्फेट, तो उसके पीछे हम लोग हाइड्रेटेड बोलते हैं, हाइड्रेटेड। तो डिफरेंट ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है डिकम्पोज, है ना। तो यहाँ पे सबसे पहले आप क्या कीजिए, F E S O four five H two O ले लीजिए। इसको जैसे हम लोग हीट करते हैं, ये आपका हाइड्रेटेड फॉर्म में क्या होता है, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन यहाँ पे लॉस कर देता है। आपका फाइव वाटर मॉलिक्यूल्स क्या हो जाता है यहाँ पे, वो निकल जाएगा। वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन जो इसका फाइव है ये लॉस हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो हो जाएगा, option number B is the correct answer. फिर अगेंस्ट अगर इसको हीटेड करते हैं तो ये फेरिक ऑक्साइड में चेंज हो जाता है, सल्फर डाइऑक्साइड सल्फर ट्राइऑक्साइड में बन जाता है, ये भी याद रखना है इस चीज़ को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में नाइट्रिक एसिड का रिएक्शन हो रहा है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ, तो कैल्शियम नाइट्रेट वाटर बन रहा है। तो किस तरह का रिएक्शन का एग्जाम्पल है ये बोल रहा है क्वेश्चन में। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, डबल डिस्प्लेसमेंट है, तो यहाँ पे एसिड प्लस बेस चूंकि देख रहे हैं तो ये क्या बना रहा है, सॉल्ट देख रहे हैं और वाटर बना रहा है। तो इस तरह के रिएक्शंस को हम लोग बोलते हैं क्या, तो इस तरह का रिएक्शंस को हम लोग न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस बोलते हैं, ये चीज़ हम लोग जानते हैं, ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। और दूसरा यहाँ पे क्या हो रहा है, तो आयंस का भी एक्सचेंज हो रहा है। यहाँ पे जो नाइट्रेट आपको दिख रहा है एच एन ओ थ्री में जो एन ओ थ्री फॉर नाइट्रेट है और इधर हाइड्रोक्साइड है, तो यहाँ पे आयंस, एनायंस और कैटायंस का एक्सचेंजेज हो रहा है, तो एक्सचेंज ऑफ आयंस हो रहा है यहाँ पे।
तो इस तरह के रिएक्शंस को हम लोग क्या बोलते हैं, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, है ना। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन इसको बोलेंगे। तो यहाँ पे दो ऑप्शंस आपके निकल के आ रहे हैं, एक डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस भी है और दूसरा क्या बोल रहे हैं हम लोग, तो ये आपका न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस भी है, है ना। यानी ऑप्शन नंबर टू और ऑप्शन नंबर थ्री ये दोनों करेक्ट होगा। तो ऑप्शन टू, वन और फोर क्या गलत हो जाएगा, तो टू और थ्री आपका ऑप्शन सही है। तो देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे क्या आपके ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। तो टू और थ्री आपका ऑप्शन नंबर बी में, ए तो गलत हो जाएगा, बी सही होगा, सी गलत हो जाएगा, डी गलत हो जाएगा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरह से कुछ याद रखना है कि neutralisation reaction, double displacement reaction भी होता है और एसिड बेस रिएक्शन भी होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट बोल रहा है कि burning magnesium ribbon is brought in the gas jar of carbon dioxide, match which of the following is correct, है ना। It keeps on burning, it gas gets extinguishes, carbon dioxide is non supporter of combustion but burning magnesium breaks carbon dioxide into carbon oxygen और carbon dioxide is supporter of combustion. तो इस तरह से आपके डिफरेंट ऑप्शंस है। तो आपको यहाँ याद रखना है कि मैग्नीशियम रिबन जो होता है, अगर हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड के पास ले भी आएंगे तो वो कीप्स बर्निंग, मतलब जलते रहेगा। और कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर थ्री बोल रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड नॉन सपोर्टर होते हुए भी यहाँ पे क्या करेगा, वो कार्बन डाइऑक्साइड को ब्रेक कर देता है और कार्बन और ऑक्सीजन में तोड़ देता है। तो oxygen is the very helpful for combustion, ये हम लोग जानते हैं। इसका ऑप्शन जो हो जाएगा B number that is the correct, one और थ्री सही होगा। तो ए सी डी गलत हो जाएगा, option number B is the correct. Question number twenty nine में क्या बोल रहा है, तो यहाँ पे क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन में बोल रहा है कि व्हाट इज ऑब्जर्व, है ना, when a solution of potassium iodide is added to silver nitrate solution. अगर पोटासियम आयोडाइड को हम लोग सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन में डालेंगे तो क्या होगा, तो नो रिएक्शंस टेक प्लेस, यहाँ पे ऑप्शंस दिया हुआ है, तो हम लोग ये रिएक्शन देख लेते हैं। के आई प्लस क्या हो जाएगा, तो A G N O three silver nitrate का रिएक्शंस करेंगे तो यहाँ पे आपका ए जी आई बन जाएगा, सिल्वर आयोडाइड बनेगा और क्या बन जाएगा, पोटासियम नाइट्रेट बनेगा, के एन ओ थ्री बनेगा, ठीक है, पोटासियम नाइट्रेट बनेगा। तो इस तरह से ये आपका ए जी आई का जो कलर होता है वो येलो कलर का होता है, याद रखना है, येलो पी पी टी ये बनाएगा। तो सिल्वर आयोडाइड का पी पी टी, तो ये ऑप्शन किस में है, तो हम लोग यहाँ पे ऑप्शंस देख लेंगे, ए नहीं है, बी वाइट प्रिसिपिटेट बोल रहा है तो ये गलत हो जाएगा, ऑप्शन सी येलो प्रिसिपिटेट बोल रहा है तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, है ना, yellow precipitate of silver iodide. Option number D ये इनसॉल्युबल होता है वाटर में, गलत है। इस तरह के सॉल्ट जो होते हैं सिल्वर के वो बेसिकली स्पेरिंगली सॉल्युबल या लेस सॉल्युबल होते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में है ना, आइडेंटिफाई करना है यहाँ पे X Y and Z in the following balanced equation, है ना। एक्स वाई जेड यहाँ पे जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है उसको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है कि एक्स मोल जैसे लेड नाइट्रेट दिया है, वाई मोल लेड ऑक्साइड दिया है, जेड मोल नाइट्रोजन ऑक्साइड दिया है और ऑक्सीजन दिया हुआ है। तो एक्स वाई जेड क्या होगा, तो आप रिएक्शंस को इस तरह से लिख सकते हैं, P B N O three का होल ट्वाइस यहाँ पे हम लोग बैलेंस करें देखेंगे, इसको हीट किया जा रहा है, ये लेड ऑक्साइड बना रहा है, नाइट्रोजन ऑक्स डाइऑक्साइड बना रहा है और ऑक्सीजन गैस बना रहा है।
तो सबसे पहले यहाँ लिस्ट नंबर में कौन सा है देख लेंगे हम लोग। तो लिस्ट नंबर में तो यहाँ पे आपका लेड है, लेड बैलेंस है, नाइट्रोजन यहाँ पे बैलेंस नहीं है, तो नाइट्रोजन की जगह पे हम लोग क्या कर सकते हैं, नाइट्रोजन को बैलेंस करने के लिए टू लगा लेंगे। तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, अगर हम लोग ऑक्सीजन को बैलेंस करके देखें तो ऑक्सीजन यहाँ पे बैलेंस हो गया, छः ऑक्सीजन दोनों साइड में हो गया। अब लेड भी बैलेंस हो गया, नाइट्रोजन यहाँ पे अनबैलेंस्ड है, तो नाइट्रोजन कितना हो जा रहा है, फोर हो जा रहा है ना। तो यहाँ पे आप कर सकते हैं टू पी बी ओ के साथ नाइट्रोजन यहाँ पे फोर कर देंगे हम लोग, तो यहाँ पे टू लगाने से नहीं, यहाँ पे फोर होगा, ठीक है। यहाँ पे आपका फोर हो जाएगा, तो ये आपका रिएक्शंस बैलेंस हो जाएगा, यानी यहाँ पे एक्स के जगह पे टू मोल्स होगा और वाई के जगह पे क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन अब बैलेंस हो गया, ऑक्सीजन सिक्स आपका जो इधर दिख रहा है वो ट्वेल्व होगा एक्चुअली, ऑक्सीजन आपका ट्वेल्व दोनों साइड दिख रहा है, है ना। फोर टू जा एट टू ट्वेल्व, फोर टू जा एट टू टेन और टू ट्वेल्व। और रिएक्टेंट साइड भी कितना है, तो रिएक्टेंट साइड में भी टू थ्री जा सिक्स टू जा ट्वेल्व, माने दोनों साइड ऑक्सीजन ट्वेल्व हो गया, तो ये रिएक्शंस तो बैलेंस हो गया। तो आप यहाँ पे एक्स की जगह टू लिख सकते हैं, वाई की जगह पे क्या हो जाएगा टू, और जेड के जगह पे फोर हो जाएगा। तो इस तरह से ये रिएक्शंस बैलेंस हो गया। इसका आंसर जो हो जाएगा वो option number B is the correct answer. E गलत होगा, सी गलत होगा, डी गलत होगा, तो option number B is the correct answer. तो इस तरह से आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से थर्टी तक कंप्लीट होते हैं। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट भी बात करते रहेंगे। जो भी बच्चे मेरे इस चैनल पे न्यू है, सबसे पहले क्या करेंगे, इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन पे प्रेस कर देंगे ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा। Thanks for watching and subscribe the channel. Thank you, have a nice day.